Hello and Namaskar, आपका स्वागात है Mixbox ने, आज हम अंबोक्सिंग करने जा रहे हैं, OnePlus 70 जो की एक retail unit है और जिसको हमने Reliance Digital से पर्चेस किया है, हमने offline market इसलिए चूस किया है, बिकाज Reliance Digital हमें दे रहा था, 5500 का total cashback, और दोस्तों, इट कम्स विथ a Snapdragon 855 Plus processor, यह 90Hz display, AMOLED display आता है इसके स and it comes with triple camera setup, one is 48MP main camera, 12MP telephoto lens and 16MP ultra wide lens, so without further ado, let's get started, but before that, I want to thank one of my friends who has gifted me this OnePlus T-shirt, so let's get started, thank you. तो स्टार्ट करते हैं इसका tier down यह रहा हमारा OnePlus 7T, जो की आता है color Glacier Blue के साथ, 8GB, 128GB का version है यह, इसकी price है 37999, और चलिए, करते हैं हम इसकी unboxing यह है OnePlus का एक logo, उसके साथ हम देखेंगे अभी इसमें क्या मिलता है हमें एक invitation letter, कुछ stickers और यह कुछ documentation हमें मिलेगा यह रहा हमारा phone, OnePlus 7T, जैसा कि आप देख सकते हैं, triple camera के साथ, इसको हम थोड़ा side में रख देते हैं हमें एक मिलता है, SIM ejector tool, यह है SIM ejector tool, यह इसके साथ आने वाला cover, cover कापी अच्छा है जैसा कि अब देख सकते हैं, study है बहुत, यह है हमारा cable, charging cable, और यह रहा हमारा warp charge, जो की इस बार आता है 30 watt के साथ यह 30 watt charger है दोस्तो, OnePlus का logo है यहाँ पर, देखिए, बहुत fast charging इस बार दावा कर रही है OnePlus, हम लोग देखेंगे, by time foremost हमारा phone, लेकिन इस से पहले हम देख लेते हैं हमारा यह invitation letter, जो की आया है OnePlus की तरफ से यह रहा invitation letter, इसको हम लोग खोलेंगे चलिया है, इसको side में रखते हैं, अब दिखाते हैं, main जो सब से important है, हमारा OnePlus 7T देखिये इसका color, इसका USB, triple camera, बहतरीन लग रहा है दोस्तों, glacier blue, it looks very good, neat and clean यह रहा हमारा phone, और यह रहा हमारा OnePlus 7T, इसका camera देखिये, triple setup camera तो चलिये, करते हैं phone को start हमने कर दिया है phone को start first boot है यह यह रहा हमारा OnePlus 7T, जो की आता है 6.55 inch display के साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह है इसका power button, यह है इसका alert slider, और यह है इसका volume rocker यहाँ पर हमारा SIM tray, USB type C, यह है हमारा stereo speaker, और उपर में भी एक earpiece दिया गया है, जो की stereo speaker का कामी करेगा और यहाँ पर और एक mic हम जब इसको back करेंगे, इसका जो entire body है, glass का है, लेकिन एक mid finish का look देता है इसको यह है इसका main camera, यह है इसका ultrawide camera, यह है इसका telephoto camera, जो की आता है dual tone LED flash के साथ जो main camera है, it comes with OIS, तो चलिए, शुरू करते हैं, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं हमारे one plus 70 को, यह हमने start कर दिया, यह सब कुछ agree कर लेंगे, इसको skip कर लेंगे, date को लेंगे, iscom skip करेंगे, बाद में लेंगे, iscom vivid में रख रहे हैं, यह हो गया, start hello कर देंगे, इसको यह देखिए, one plus का display, जो की आता है, HDR 10 plus ready, और जिसमें है Dolby Atmos sound का feature, यह रहा main home screen, और यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक hidden space दिया गया है, जहाँ पे आप अपने apps को hide करके रख सकते हैं, आप चले जाएंगे हम settings पर, यह रहा इसका display, यह refresh rate हम change कर सकेंगे, अभी 90 hertz में है, अगर आपको चाहिए तो आप 60 hertz में करेंगे, अगर 60 hertz में करेंगे तो battery का, जो consumption है बहुत थोरा कम होगा, यहाँ पे और एक option दिया है, जो है reading mode का, यहाँ पे आपको Amazon Kindle की तरह, यहाँ पे आपको एक reading का option मिलेगा, अगर आप कुछ भी पढ़ना चाहें, तो उसको पढ़ सकेंगे easily, यहाँ पे video enhancer दिया गया है, जिसकी मदद से जब भी आप कोई video play करेंगे, उसको enhance mode में जाके, उसको video को और भी ज़्यादा enhance करके, आप उसका लुप्त उठा सकेंगे, हम आ गये हैं अब about phone के feature में, जहाँ पे आपको phone के सारे specifications के बारे में पता चल जाएगा, OnePlus का Oxygen OS, इसका main software जो है, यहाँ पे दिया गया है, और यह Android 10 के साथ आता है, आप देख सकते हैं, Android 10, आच्छा लगता है, इसके साथ आप खेल सकते हैं, Android 10, inbuilt है, और OnePlus ने September में जब भी निकाला था, तभी एक security update दिया था, आप customization में जाके, customization भी इसका change कर सकते हैं, जो की OnePlus का one of the photos है, अगर आप यह customization change करेंगे, तो आपका phone का feature, अगर dark mode में जाएंगे, तो phone का जो battery backup है, तो बहुत जाद आच्छा हो जाएगा, यहाँ पे fingerprint का भी option है, वो हमने अभी start नहीं किया, बाइ time हम कर लेंगे, लेकिन in the meantime मैं आपको यह बोलना चाहूंगा, this phone comes with NFC, and it comes with USB 3.1, NFC जो है, phone के निचले हिस्चे में, camera के निचले हिस्चे में है, जो आप NFC, अगर आप की कोई भी device में NFC है, तो उसको use कर सकेंगे, अब हम लोग इसका fingerprint test करेंगे, on screen fingerprint, जो कि हमने अपने पहले ही, हमने set कर लिया है, तो देखिए, बहुत ज्याधा fluidic है, बहुत ज्याधा fast है, अब हम लोग देखेंगे इसका face unlock, तो चलिए, मैंने अपने पहले से ही, अपने face को यहाँ पे detect कर वा लिया है, तो अभी start करत है, बहुत fast है, देखिए, इनका software optimization बहुत ही अच्छा है, OnePlus का, जो कि इनका forte है, यह रहा OnePlus 7T का primary camera, जो कि आता है दोस्तो 48MP के साथ, जिसमें है आपका Sony का IMX586 sensor, जो कि है 1.6 aperture के साथ, यह रहा उनका ultra wide camera, जो कि है 16MP का, और यह रहा इनका telephoto lens camera, जो कि 12MP का है, वैसे तो आपको 586 का जो primary camera है, Sony का, वो बहुत सारे devices में आपको मिल जाएगा, लेकिन, OnePlus का जो software optimization है, वो Android department में उनका best है, जो आपको दूसरी devices में नहीं मिलेगा, हम आशा करते हैं, आपको हमारा यह unboxing पसंद आया होगा, हमने वीडियो के आखिर में कुछ sample photos ढाले हैं, जिसे देखकर आपको clear view मिल जाएगा, कि OnePlus का camera कैसा है, बार को यह आखिर का विडियो हमने वनप्रस 7D से शूट किया है अगर आपको हमारा यह इंबोक्सिंग पसंद आया है तो प्लीज इसको लाइक, शेयर और सब्स्ट्रेब करना ना भूलें थेंक यू